जैसा सफल बिजनेस मैंने यहाँ चलाया वैसा सफल बिजनेस वहां भी चलाऊं। देव उस बिजनेस को बंद कर बैठा है क्योंकि उसका बिजनेस घाटे में था। कैसे इनकम कमाई जाती है, कैसे लॉसेस को बियर किया जाता है, कब कब बिजनेस चलेगा। श्याम के बिजनेस का मार्जिन जो है ना वो भी बहुत अच्छा है। हाय फ्रेंड्स, मैं Dr. Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव video में। फ्रेंड्स, आज मेरा आपसे एक प्रश्न है, आप इस बिजनेस में कैसे आए? मतलब जो भी बिजनेस आप कर रहे हैं, जिस भी प्रोफेशन में आप हैं, आप रियलिटी में उस बिजनेस में कैसे आए? ऐसा नहीं हो सकता कि रातों रात आपको एक सपना आया कि मुझे ये बिजनेस करना है और सुबह उठकर आपने बिजनेस करना शुरू कर दिया। आइए मैं आपको बताता हूं कि आप इस बिजनेस में कैसे आए। आप इस बिजनेस में केवल इन्हीं तरीके से आए होंगे, या तो आपके माता पिता का, आपके पेरेंट्स का पहले से ऐसा बिजनेस है, मतलब जनरेशन से चलता आया बिजनेस है, जिसकी वजह से आपने उस बिजनेस को समझा और धीरे धीरे एक्सपीरियंस करके आप उस बिजनेस में आ गए। या आपके किसी रिलेटिव ने आपको इनवाइट किया, अगर बिजनेस करना है तो मेरे बिजनेस को देख लो, समझ लो, सीख लो और ये बिजनेस शुरू कर दो, और आपने बिजनेस को शुरू कर दिया। या आपके फ्रेंड सर्कल में कोई ऐसा व्यक्ति था जो उस तरह के बिजनेस को कर रहा था, आपने बिजनेस को समझा, अच्छे से चीज़ों को ग्रैब किया, नॉलेज को ग्रैब किया और आसानी से बिजनेस को शुरू कर दिया। या आपके सोशल नेटवर्क में ऐसे लोग थे जो उस तरह का बिजनेस कर रहे थे। जैसे मान लिया आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में, तो आपके सर्कल में वो लोग होंगे जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट रन करते हैं। अगर आप जब जिम चलाते हैं तो हो सकता है आपके सर्कल में ऐसे लोग होंगे जो जिम का बिजनेस करते होंगे, या आप जिम फ्रीक होंगे, जिम में जाते होंगे, एक्सपीरियंस करते होंगे, एक्सरसाइज करते होंगे, वर्कआउट करते होंगे और आपको आइडिया है कि जिम का बिजनेस करना है। ठीक ऐसे ही कई बार ऐसा भी होता है कि हमें कोई बिजनेस पसंद आता है, हम उस बिजनेस को ऑब्जर्व करते हैं और ऑब्जर्व करने के बाद धीरे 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 उस बिजनेस को समझना शुरू करते हैं और अच्छे से जब हम बिजनेस को समझ जाते हैं और हमें विश्वास हो जाता है कि भाई ये वो बिजनेस है जो मुझे बहुत बेस्ट इनकम दे सकता है और मेरा करियर बना सकता है, आपने उस बिजनेस को शुरू कर लिया। आइए इस बात को मैं एक स्टोरी के माध्यम से आपको बताऊं। देव और करण दो दोस्त थे और दोनों ही एक अच्छे बिजनेस की तलाश में थे। उनके पेरेंट्स का कोई बिजनेस नहीं था, उनके सोशल नेटवर्क में कोई ऐसा बिजनेस नहीं था जिसको देखकर वो कर सकें। तो उन्होंने ऑब्जर्वेशन के आधार पर बहुत सारे बिजनेसेस को देखना शुरू किया, समझना शुरू किया। उन्होंने देखा कि श्याम एक व्यक्ति है जो एक बहुत बढ़िया बिजनेस रन कर रहा है, क्योंकि श्याम जो प्रोडक्ट बना रहा है वो क्वालिटी प्रोडक्ट है। श्याम के जो बिजनेस की लोकेशन है वो एक बहुत प्राइम लोकेशन है। इतनी प्राइम लोकेशन है कि कोई व्यक्ति ऐसा हो ही नहीं सकता कि उस इलाके में जाए और उस बिजनेस को ना देखे और शॉप को ना देखे। उसके बाद श्याम जो है वो क्वालिटी प्रोडक्ट बनाता है। श्याम के बिजनेस में हाईली प्रॉफिट प्रॉफिट है और श्याम के जो कस्टमर है ना वो लॉयल कस्टमर है। वो देखता है रेगुलर लगभग वही कस्टमर आते रहते हैं, आते हैं और सिर्फ पैसे देते हैं, चीज़ लेते हैं, चले जाते हैं, भीड़ लगी रहती है शाम के यहाँ पर। तो दोनों के मन में एक आइडिया आया कि यार बिजनेस करना है ना तो यही बिजनेस करना है, क्योंकि मैंने कहा था ना कि जो भी बिजनेस आप कर रहे हैं वो आपने कभी ना कभी कहीं ना कहीं देखा होगा, समझा होगा, रिलेटिव्स के यहाँ, पेरेंट्स के यहाँ पर, पेरेंट्स के साथ में, सोशल नेटवर्क में, या आपने किसी बिजनेस को ऑब्जर्व किया होगा।
ठीक है, ये बात देव और करण के माइंड में एक आइडिया फिट हो गया कि अगर बिजनेस करेंगे तो वो बिजनेस करेंगे जो शाम का बिजनेस है। इसके लिए उन्होंने शाम के बिजनेस को ऑब्जर्व करना शुरू कर दिया। वो रेगुलर शाम के बिजनेस को देखते रहते थे कि यार लोकेशन बहुत बढ़िया है, इसका मतलब अगर बिजनेस बढ़िया करना है लोकेशन बढ़िया होनी चाहिए, तभी तो शाम का बिजनेस इतना कामयाब है। उन्होंने देखा कि शाम बहुत क्वालिटी प्रोडक्ट बनाता है, इस क्वालिटी प्रोडक्ट को हमें फोकस करना है। शाम के बिजनेस का मार्जिन जो है ना वो भी बहुत अच्छा है। कैसे पता लगा? शाम बढ़िया गाड़ी में आता है, आलीशान घर में रहता है, लग्जरी चीजें इस्तेमाल करता है, तो उनको लगा यार ये तो हाईली प्रॉफिटेबल बिजनेस है। और शाम के यहाँ लगातार वही कस्टमर आते रहते हैं, क्योंकि जब ऑब्जर्व करते हैं ना तो आप हर चीज पर ध्यान देते हैं बारीकी से। देखा यार शाम के यहाँ लॉयल कस्टमर है, रेगुलर कस्टमर आते रहते हैं और बिना कीमत पूछे चीजों को ले जाते हैं क्योंकि क्वालिटी प्रोडक्ट बनाता है। देव और करण ने पक्का मन बना लिया, अब जो काम करना है ना वही काम करना है जो श्याम कर रहा है। और एक दिन क्या हुआ, उन्होंने ये डिसाइड किया अगर ये बिजनेस करना है ना यार तो देखो हम दोनों दोस्त हैं, अगर आसपास बिजनेस करेंगे तो श्याम की शॉप तो यहाँ कामयाब है, उसकी वजह से हम कामयाब नहीं हो पाएंगे। और अगर हम दोनों दोस्त किसी एक जगह पर जाकर बिजनेस करेंगे तो भी क्या होगा यार, तेरे कस्टमर मेरे कस्टमर आपस में मैच हो जाएंगे, हो सकता है हमारी जो फ्रेंडशिप है वो खराब हो जाए। एक काम करते हैं, शाम से दूर चलते हैं और तुम एक अलग इलाके में जाओ, मैं एक अलग इलाके में जाता हूँ, अलग जोन में जाता हूँ, अलग डिस्ट्रिक्ट में जाता हूँ और वहाँ बिजनेस करते हैं। दोनों ने यही निर्णय लिया और वो दोनों अलग अलग हो गए और जाकर अपना बिजनेस सेट कर लिया। देव ने बिजनेस सेट किया, देव को पता था, देव के पास अच्छी इन्वेस्टमेंट थी उस बिजनेस में लगाने के लिए। देव को पता था लोकेशन प्राइम होनी चाहिए तो उसने प्राइम लोकेशन ली। देव को पता था कि प्रोडक्ट जो है वो क्वालिटी के होने चाहिए, तो देव ने क्वालिटी के प्रोडक्ट भी डेवलप कर लिए। लेकिन देव के पास बिजनेस का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं था, क्योंकि उसको ये पता ही नहीं था कि वास्तविकता में बिजनेस के उतार चढ़ाव कैसे होते हैं, कैसे इनकम कमाई जाती है, कैसे लॉसेस को बियर किया जाता है, कब कब बिजनेस चलेगा, कब कब खर्चा बढ़ेगा, कब कब सेल कम होगी, कब सेल बढ़ जाएगी, कब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हमारी घटती चली जाएगी या बढ़ती चली जाएगी। बिजनेस के लिए उसके पास कोई प्लानिंग नहीं थी, क्योंकि उसने बिजनेस को एक्सपीरियंस नहीं किया था, केवल ऑब्जर्व किया था। उसको यही नहीं पता था कि भाई श्याम का जो बिजनेस है ना उसके पीछे क्या मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है, श्याम ऐसा इतना सारा बिजनेस कहां से लाता है। एक दिन देव उस बिजनेस को बंद कर बैठा क्योंकि उसका बिजनेस घाटे में था, और एक तरह से घाटे में ही नहीं था, उसने उस बिजनेस को सक्सेसफुली रन करने के लिए और कर्जा भी लेना शुरू कर दिया, लेकिन उनकी कॉस्ट कवर नहीं हो रही थी। और एक दिन जो देव था वो बैंकरप्ट हो गया। करण देव से मिलने आया, वो भी एक लग्जरी गाड़ी में। उसने देखा कि यार देव, ऐसा क्या हुआ तुम्हारे साथ कि इतने बढ़िया बिजनेस को करते हुए, अच्छी लोकेशन, अच्छा क्वालिटी प्रोडक्ट, आप फेल हो गए। तो देव ने भी कहा भाई तूने ऐसा क्या किया जो तू इतना कामयाब हो गया, एक लग्जरी गाड़ी में आया है और पूरी जिंदगी की ऐश तेरी हो गई है। तो उसने कहा कि भाई मैंने बिजनेस को किया, एक्सपीरियंस नहीं था मेरे पास। पूछा करण तूने क्या किया? तो करण ने अपनी स्टोरी बताई कि यार मेरे पास अच्छा इन्वेस्टमेंट था, मैं बिजनेस करना चाहता था। इस बात को लेकर ना करण सीधा श्याम के पास पहुंचा और श्याम से उसने कहा कि श्याम जी आपका बिजनेस बहुत अच्छा है, आपका प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, आपकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, आपके लॉयल कस्टमर हैं, मैं भी ये बिजनेस करना चाहता हूं, लेकिन मेरे पास बिजनेस का एक्सपीरियंस नहीं है। तो श्याम ने पूछा ये बिजनेस आप कहाँ करना चाहते हैं? उसने कहा मैं दूसरी सिटी में जाके करूंगा। श्याम को श्याम ने अपनी अपने मन की बात कही कि यार मेरा भी बड़ा मन था कि मेरा बिजनेस यहाँ बहुत अच्छा चल रहा है, इस सिटी के सारे लोग मुझसे प्रोडक्ट लेने आते हैं, लेकिन यहाँ से कुछ किलोमीटर एक सिटी और है जहाँ से मैं बिजनेस कर सकता हूँ, कमा सकता हूँ पैसा, लेकिन मेरे साथ कोई ऐसा पर्सन नहीं है जो मेरे साथ मिलकर पैसा लगाए और मिलकर मेरे साथ काम करे, और हम दोनों मिलकर मेरे दस साल के अनुभव को मैं उसके साथ शेयर करूं और जैसा सफल बिजनेस मैंने यहाँ चलाया वैसा सफल बिजनेस वहां भी चलाऊं। दोनों को बात समझ में आई। करण को पता था मेरे पास पैसे हैं, श्याम को पता था मेरे पास एक्सपीरियंस है। करण को पता था कि मैं पैसा इन्वेस्ट कर सकता हूं लेकिन मैं, मैं उस बिजनेस को सक्सेसफुली रन नहीं कर पाऊंगा। श्याम को पता था अगर कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाए जो पैसा भी इन्वेस्ट कर सके और मेरे अनुभव के आधार पर मेरी गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए इस बिजनेस को सक्सेसफुल बना ले, क्योंकि एक बहुत बड़ा नाम श्याम का उस इलाके में बन चुका था, तो श्याम यही चाहता था कि मैं दूसरे इलाके में भी इसी नाम से काम करूं। दोनों को बात समझ में आई तो श्याम प्लस करण दोनों ने मिलकर उस दूसरी सिटी में श्याम का आउटलेट फ्रेंचाइजी किया लिया और वहां पर एक सक्सेसफुल बिजनेस रन किया। श्याम को यह बात समझ में आ गई कि यार ये तो बिजनेस का राइट मॉडल है, अगर मैं सभी सिटीज में ऐसे पार्टनर ढूंढ लूं जो मेरे साथ मिलकर काम करना चाहें, जो मेरे बिजनेस के एक्सपीरियंस को ग्रैब करना चाहें, जो मेरे अनुभव के आधार पर बिजनेस को सक्सेसफुली रन करें और मेरे नाम की जो गुडविल बाजार में बन चुकी है जिसकी वजह से मेरे लॉयल कस्टमर हैं, ठीक वैसी लॉयल कस्टमर मैं वहां पर भी पैदा कर लूं। साथ ही साथ मुझे ये पता है मार्केटिंग कैसे की जाएगी, मुझे पता है व्यापार के उतार चढ़ाव कैसे होंगे। तो श्याम ने एक Business Model डेवलप किया कि हम आपके इलाके में आपको खुलवाएंगे सक्सेसफुल बिजनेस। एक सक्सेसफुल बिजनेस उसने करण को खुलवाया और बहुत सारे इन्वेस्टर्स के साथ मिलकर श्याम इसी तरह से अपने आउटलेट बढ़ाता चला गया और श्याम ने पचास आउटलेट अगले दो साल में डेवलप कर लिए। फ्रेंड्स, यहां पर श्याम और करण में जो श्याम है वो बना फ्रेंचाइजर, मतलब वो कंपनी जिसका काम दूसरे लोगों के साथ मिलकर बिजनेस को एक्सपेंड करना है, और करण बना वो फ्रेंचाइजी जिसने फ्रेंचाइजर के सक्सेसफुल Business Model को समझते हुए एक अच्छा बिजनेस सेटअप बनाया प्लस एक गुड प्रॉफिट कमाना शुरू कर दिया। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या है फ्रेंड्स, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितना पैसा इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं, आप कैसा प्रोडक्ट डेवलप करने के लिए तैयार हैं, आप क्या टॉप लोकेशन में काम करने के लिए तैयार हैं। अगर आपके पास बिजनेस का अनुभव नहीं है, बिजनेस का एक्सपीरियंस नहीं है, काम करने का तरीका आपको नहीं पता है, तो जरूरत है उस पैसे को ऐसे साथ व्यक्ति के साथ इन्वेस्ट करने की जिसको उस बिजनेस का एक्सपीरियंस हो। मतलब आप एक सक्सेसफुल कंपनी की फ्रेंचाइजी खोलकर भी सेम बिजनेस में अच्छा रेवेन्यू, अच्छा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं और अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये आपके विजन पर निर्भर करता है कि आप एज अ फ्रेंचाइजर एक बहुत Bada Business सेटअप बनाकर पूरे इंडिया नहीं पूरे वर्ल्ड में अपने फ्रेंचाइजी करना चाहते हैं, या आप एक इन्वेस्टर बनकर अपने एक सक्सेसफुल फ्रेंचाइजी को खोलकर एक अच्छी इनकम कमाना चाहते हैं। बहुत सारे फ्रेंचाइजी भी मल्टीपल आउटलेट्स कर लेते हैं, एक ही कंपनी की कई सारी फ्रेंचाइजी कर लेते हैं। एक फ्रेंचाइजी एक सिटी में, दूसरी सिटी में, तीसरी में, चौथी में, पांचवी में, ऐसे पूरा बिजनेस नेटवर्क क्रिएट कर लेते हैं, क्योंकि उनको पता है कि उनके ऊपर एक फ्रेंचाइजर है, एक कंपनी है जो उनको हर तरह से सपोर्ट करने के लिए तैयार है। प्रोडक्ट को लेकर, सर्विसेज को लेकर, ब्रांडिंग को लेकर, प्रमोशन को लेकर, मार्केटिंग को लेकर, बिजनेस से रिलेटेड ऑपरेटिंग प्रोसीजर से लेकर सब कुछ सिस्टम एक कंपनी देने के लिए तैयार है। यह आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप बिजनेस का सेटअप कैसे करेंगे। You want to become a franchiser और फ्रेंचाइजी। आप लोगों के लिए पूरी सीरीज मैं यहाँ शुरू करने जा रहा हूं कि एक स्मॉल स्केल बिजनेस कैसे लार्ज स्केल बिजनेस हो सकता है, या एक स्मॉल स्केल बिजनेस का शुभारंभ करना है तो कैसे सक्सेसफुल फ्रेंचाइजी बनकर आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके मन में अपने बिजनेस को लेकर कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, या आपको लगता है कि आप अपने बिजनेस को फ्रेंचाइजर या फ्रेंचाइजी के रूप में डेवलप करना चाहते हैं, तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें अपना प्रश्न। कोई भी इंफॉर्मेटिव video मिस ना हो, क्योंकि स्पेशल सीरीज उन लोगों के लिए जिन्होंने स्मॉल स्केल बिजनेस को लार्ज स्केल बिजनेस तक लेकर जाना है। क्योंकि आप लोग जानते हैं मैं कोचिंग इंस्टीट्यूट पढ़ाया करता था, उसी समय से मैंने franchise business डेवलप करना शुरू कर दिया और बहुत कम समय में पूरे इंडिया में अपने फ्रेंचाइजी इंस्टीट्यूट्स बना दिए। टेक्निकल एजुकेशन में आया तो मेरे पास पिछले दस वर्ष का अनुभव था कि बिजनेस को फ्रेंचाइजी कैसे करना है। मात्र तीन वर्ष के समय में पूरे हिंदुस्तान में पचास से ज़्यादा फ्रेंचाइजी टेक्निकल इंस्टीट्यूट बना दिए। और दो हज़ार बारह में जब मैं मॉड्यूलर किचन में आया तो मेरे पास पंद्रह साल का अनुभव था franchise business का, और एक ही साल में पूरे इंडिया में बहुत सारे फ्रेंचाइजी शोरूम्स बना दिए। तो ये पूरी की पूरी टेक्निक, पूरे मेथड, पूरे सिस्टम मैं आप लोगों को सिखाने और समझाने के लिए तैयार हूँ, बशर्ते आपके अंदर वो जज्बा होना चाहिए कि आप सीखने के लिए तैयार हैं। इसीलिए सारी इन्फॉर्मेशन अपने बिजनेस टाइम से सेपरेट टाइम निकालकर आप लोगों के लिए बनाता हूँ। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।